आज हमारे देश की राष्टपती द्रौपदी मुर्मु ने संसद के अंदर पेपर लीक को लेकर एक बहुत बड़ा बयान दिया है उनका जो आज संसद के अंदर भाषन उनके दौरा जो दिया गया उसमें पेपर लीक को भी शामिल किया गया गौर्मेंट इस फुली कमिटेट टू इन्वेस्टिगेटिंग दा रीसेंट इंसिडेंट्स ओप दी पेपर लीक्स यानि की राश्टपती की तरफ से कहा गया है कि सरकार पूरी तरह से प्रतिबद है कि वो जो हाल ही में पेपर लीक्स के जो मामले आपके सामने आये हैं इन इन्सिडेंट्स की पूरी तरह से जाच कराई जाएगी और जो भी दोशी होंगे उन्हें पनिश किया जाएगा आज अगर मैं बात करूं तो राश्टपती द्रौपदी मुर्मू पारलियमेंट के जॉइंट सेशन को संबोधित कर रही थी यानि कि संसद में लोकसभा और राजसभा दोनों का जो आपकी यहां पर जॉइंट एड्रेस था वो उनके द्वारा दिया गया अठार्वी लोकसभा को पहली बार वो संबोधित कर रही थी चुनाओं के बाद उन्होंने कहा कि सरकार काम कर रही है एक ऐसा एन्वार्मेंट करेट करने की जहां पर युव लिवर्मेंट खीप इन सपनों को हासिल कर सके और यह सरकार की जमे दारी है और सरकार इस पर काम कर रही है अब अगर हम बात करें यहां पर की रिसेंटली जो नीट एग्जामिनेशन में जो आपकी यहां पर धंड़ी निकलकर सामने आया उसके बाद सरकार ने कुछ ठोस क कदम भी आपके उठाये हैं जैसे कि सरकार ने Public Examination Prevention of Unfair Means Act 2024 को आपके हाँ पर लागू किया है ये कानून आपका बनाये गया है जैसे हम कह सकते हैं Anti-Paper Leaks Law भी इसे कहा जा सकता है यानि कि Paper Leaks जैसे मामलों को रोकने के लिए या Paper Leaks जैसे मामलों की जाच के लिए ये कानून आ आगे चल कर जब भी Paper Leaks जैसे मामले निकल कर सामने आते हैं या Public Exams में जब कभी भी चीटिंग होती है तो ये कानून उससे Related प्रावधान रखता है तो क्योंकि ये कानून आपके यहां पर लागू हो चुका है तो कोई भी विक्ति इंडिविजिवल स्कॉट यूजिंग unfair means during the exam face at least 3 years in prison कोई भी विक्ति अगर Paper Leaks के मामले में पकड़ा जाता है या फिर Public Exams में चीटिंग कराने के मामले में दोशी पाया जाता है तो उसे 3 साल तक की सजा जिसे 5 साल तक के लिए आपका बढ़ाया भी जा सकता है और 10 लाख रुपे तक का जो फाइन है वो उस वि प्रेक्ति नहीं भरता है तो उसकी जो जेल की कारावास की सजा है उसे आगे भी बढ़ाया जा सकता है क्योंकि उसने फाइन पे नहीं किया इसके लावा जो टेस्टिंग एजनसी हैं या फिर जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं जो एक्जाम कंड़क्ट कराते हैं आपने भ जाते हैं तो उन्हें एक करोड रुपे तक का फाइन यहां पर देना होगा एडीशनली दे में भी बार्ट फ्रॉम कंड़क्ट एनी पब्लिक एक्जाम फॉर इसके लावा फाइन तो उनको देना ही पड़ेगा और अगले चार सालों तक वो किसी भी एक्जाम को कंड़क् इसमें ऐसे मामलों में इन्वाल्व ना हो सीनियर मैनिजमेंट की बात करें तो जो भी सीनियर मैनिजमेंट है यानि की जो वरिष अधिकारी है मैनिजमेंट के अगर वो इन्वाल पाय जाते हैं एक्जाम के पेपर लीग के लिए या फिर वहाँ पर चीटिंग के लिए या फाइन लगाया जा सकता है अच्छा इन सारी चीजों के बीच में कुछ लोग ऐसे जरूर होते हैं जिन्हें कुछ पता नहीं होता फॉर एक्जाम पिल एक्जाम बड़े पैमाने पर कंड़र्ट होते हैं और कुछ लोग मिलकर इस पेपर लीक जैसी वारदात को अंजाम देत लेकिन उन्हें कुछ पता नहीं होता तो लॉ में यह भी प्रावधान किया गया है कि यह कानून उन लोगों पर लागू नहीं होगा अगर वो इस बात को प्रूब कर देते हैं कि यह जो गलत हुआ है एक्जाम में वो विदाउट उनकी नॉलेज हुआ है यानि कि उनको इस बारे में कुछ पता नहीं था और इसके लिए अगर वो कोई सबूत दे पाए तो वेलें गोड और जब उन्हें पता चला तो इन्ह उन्होंने इसे रोकने की पूरी कोशिस की तो अगर ये वो प्रूफ कर देते हैं कि उन्हें कुछ पता नहीं था या जब उन्हें पता चला तो उन्होंने इस गलत काम को रोकने की पूरा प्रयास किया पेपर लीक को रोकने की कोशिस की पेपर में चीटिंग जो आपकी हो गिल्टी नहीं होते जिल लोगों को कुछ पता नहीं होता ठीक है और वो लोग भी उन लोगों के साथ कहते हैं गेहूं के साथ घुन भी पिस जाता है तो वो लोग नहीं पिसेंगे और इवेन अगर उन्हें कुछ पता चलता है और वो रोकने का प्रियास करते हैं तो ऐसे ल नीट एक्जाम के जो पेपर लीक आपका यहाँ पर हुआ है उसके दोस्यों को सजा मिलेगी और भविस में किसी पॉब्लिक एक्जाम में जो पेपर लीक है वो चीजें नहीं होंगी जिससे बच्चों का जो भविस है वो शुरक्षित रहेगा आप अपना भविस और बहतर बना सकते हैं M5 के साथ मिलकर M5 एप्लिकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं और M5 सिंपल को सब्सक्राइब कर सकते हैं M5 सिंपल को सब्सक्राइब करने के तीन तरीके हैं जहाँ पर आप वन येर सब्सक्रप्शन ले सकते हैं वन मन्थ सब्सक्रप्शन ले सकते हैं और य 25 कोड यूज करने पर आपको 1-year के सब्सक्राप्शन पर 25% का डिसकाउंट मिल जाएगा और दूसरा कोड आपके यहां पर जो बनता है वो है आपका अचीव 15 कोड तो अचीव 15 कोड यूज करने पर आपको 3 महिने के Mbive Simple के सब्सक्राप्शन पर आपको 15% का डिसकाउंट मि सभी examinations की तैयारिया सभी का एक single subscription आपको यहां पर मिल जाता है amount आपके सामने है affordability के हिसाब से आप यहां पर इसे subscribe कर सकते हैं और अपने भविश्द को बहतर बनाने के लिए तैयारी कर सकते हैं आज के लिए इस वीडियो में इतना ही thank you so much